Good morning class 4th. बच्चों सब्जेक्ट है आपका science, so please open your science book और इसमें देखते हैं कि आज हम क्या, अ, पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप भी अपनी बुक ओपन करिए। तो इसमें हम पढ़ रहे थे, अ, page number 33, lesson number 4, care and protection of plants and animals. हम्म, और इसमें हम पढ़ चुके हैं प्लांट्स एंड animals किस तरह से एक दूसरे के ऊपर डिपेंड हैं। ठीक है, balance of carbon dioxide oxygen in nature, किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का जो बैलेंस है वो नेचर में किस तरह से है। ठीक है, care and protection of plants. तो आज हम पढ़ते हैं care and protection of plants. ठीक है, पेज नंबर 35। तो आप ध्यान से सुनिए, टॉपिक है care and protection of plants. तो देखिए, proper air comma water and sunlight. Plants need, plants need air, water and sunlight to grow well. सभी जो भी पौधे होते हैं सबको क्या चाहिए अच्छी ग्रोथ करने के लिए? हवा चाहिए, पानी चाहिए, सूरज की रोशनी चाहिए। Plant should be given water regularly. Plants को ऐसा नहीं कि आपने एक पॉट पे आपने उसको, अ, अ, उसका बीज डाल दिया, उसके बाद आप उसकी कोई Care ही नहीं कर रहे हैं, ना आप उसमें वाटरिंग कर रहे हैं, ना पानी दे रहे हैं, ना आपने उसको प्रॉपर एयर में रखा है, ना सनलाइट उसे मिल रही है। तो सब चीज़ें एक प्लांट को ग्रोथ करने के लिए बहुत सारी ये जो चीज़ें हैं ये ज़रूरी होती हैं। अब इसी में एक एक्टिविटी है, उसको देखिए। Take two potted plants of the same kind. आपने क्या करना है, एक जैसे दिखने वाले दो पॉट लेने हैं, ए पॉट बी पॉट। ठीक है, same kind. See that they are of the same size. आपने ऐसा देखना है, आपने खरीदना है और एक ही जैसा होना चाहिए वो, उनका साइज उनका शेप एक जैसा हो। Mark the pots A and B, और उसमें हमने मेंशन कर देना है, बाहर से एक स्टिकर लगा देंगे ए पॉट बी पॉट। ठीक है, water the plant in pot A regularly. अब आपने क्या करना है, जो पॉट ए है उसमें पानी आपने रेगुलरली करना है। Do not water the other plant. अब जो दूसरा प्लांट है उस पर हम पानी नहीं डालेंगे। आफ्टर अ वीक, एक हफ्ते के बाद, observe then, observe them carefully, उन दोनों पॉट्स को देखिए। व्हाट डू यू ऑब्जर्व, आपको क्या, अ, देखने को मिलता है? The plant in pot B does not grow well. जो प्लांट बी पॉट में है उसने अच्छे से ग्रोथ नहीं की है। It dries up after a week, वो एक हफ्ते के बाद सूख गया है, देखिए, और ये ग्रोथ कर रहा है, एकदम ग्रीन है।
Why has the plant in pot B dried up? क्या बता सकते हैं कि जो प्लांट बी था, जो पॉट बी था, उसका पौधा क्यों सूख गया? तो देखते हैं। Timely watering of plants is essential for their growth. Timely watering मतलब टाइम पे पानी डालना, समय समय पर पौधे को पानी देना क्या है, बहुत ज़रूरी है उसकी ग्रोथ के लिए, ठीक है। Next para, for proper growth plants have to be protected from extreme heat and cold. एक प्लांट को, मतलब अगर हम चाहते हैं कि हमारा प्लांट बहुत लंबे समय तक बचा रहे तो उसको क्या चाहिए, उसको बहुत तेज़ धूप और ठंड से बचाना होता है। The dry season is also harmful for the growth of the plant. जो ड्राई सीजन होता है, जब बारिश नहीं होती है, सूखा रहता है, उस समय प्लांट की क्या होती है, ग्रोथ में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है और हार्मफुल होता है वो वाला मौसम जो है प्लांट की ग्रोथ के लिए। Many plants die in a long dry season. कुछ पौधे क्या होता है, सूखे वाले मौसम जब ड्राई होता है, जब बारिश नहीं होती है तो वो डेड हो जाते हैं, वो मर जाते हैं। In northern India some plants are damage due to severe cold. अगर हम नॉर्थ इंडिया की बात करें तो वहाँ बहुत ठंडा होता है, तो वहाँ पर बहुत सारे जो प्लांट्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं सीवर कोल्ड मतलब बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ने के कारण। Next para, plants need manuring and proper soil. एक पौधा हम लगाते हैं, एक हमने फूल का पौधा लगाया, तो उस फूल के पौधे को अगर हम चाहते हैं वो अच्छी ग्रोथ करे तो उसमें हमें क्या चाहिए, मैन्योर चाहिए, खाद चाहिए, प्रॉपर सॉइल चाहिए, अच्छी उपजाऊ मिट्टी चाहिए। Plants need minerals and right kind of soil. Plants को कुछ मिनरल्स चाहिए होते हैं और सही सॉइल होनी चाहिए। The minerals are supply to the plants through manures और फर्टिलाइजर्स। तो जो ये मिनरल्स होते हैं, जो खनिज होते हैं, ये किसके थ्रू दिए जाते हैं प्लांट्स को? खाद के थ्रू, फर्टिलाइजर्स, कुछ हम उसमें केमिकल्स फर्टिलाइजर्स डालते हैं। If plants do not get proper minerals they die. अगर उनको प्रॉपर मिनरल नहीं मिलेंगे तो वो भी, उससे भी क्या हो जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। Plants need protection against pest and diseases. Plants को बचाना होता है किसके अगेंस्ट? छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं जो पौधों पे लगते हैं और जो बीमारियां होती हैं पौधों की, उनसे बचाने के लिए क्या करना होता है, देखिए। Pest and diseases cause harm to the plants. पौधों पे जो कीड़े लग जाते हैं छोटे छोटे, कुछ बीमारियां होती हैं जो प्लांट्स को क्या पहुंचाती हैं, नुकसान पहुंचाती हैं। इंसेक्ट्स डैमेज प्लांट, कुछ इंसेक्ट होते हैं, छोटे कीड़े होते हैं जो प्लांट को डैमेज करते हैं। Their leaves even their flowers and fruits, उसके कुछ कीड़े ऐसे होते हैं जो प्लांट की पत्तियों को नष्ट कर देते हैं, उनके फ्लावर को नष्ट कर देते हैं, उनके फ्रूट्स को नष्ट कर देते हैं। To protect plants from these harmful insects, और इन्हीं इंसेक्ट से बचाने के लिए the plant should be sprayed with some pesticides and insecticides. तो इन्हीं हार्मफुल इंसेक्ट से बचाने के लिए प्लांट्स में क्या छिड़का जाता है, कुछ पेस्टिसाइड्स छिड़के जाते हैं, कुछ इंसेक्टिसाइड्स छिड़के जाते हैं। तो आगे हम देखेंगे कौन-कौन से पेस्टिसाइड्स हैं।
These kill pest and pest and insects. और ये क्या करते हैं, इन, इस छिड़काव से जो कीड़े लगे होते हैं पौधों पे वो नष्ट हो जाते हैं, जो बीमारियाँ होती हैं वो नष्ट हो जाती हैं, ठीक है। Stored grains and other crops are damaged by mold, insect, rat and other pest. अब, अ, जैसे, अ, जो किसान होते हैं उनके घरों में अनाज को स्टोर किया जाता है और उसमें कभी, अ, रैट उन्हें नुकसान पहुंचाते हैं, कभी कीड़े उन्हें नुकसान पहुंचाते हैं। These are to be protected by insecticides and pesticide. उनको बचाने के लिए भी इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट, किस प्रकार से जंगलों की रक्षा होती है, किस तरह से बचा सकते हैं। Our country has rich beautiful forest, many animals live in these forest. हमारा जो देश है उसमें बहुत सुंदर सुंदर फॉरेस्ट हैं, बहुत सारे जानवर इन जंगलों में रहते हैं। The animals get shelter and food from these forest. कुछ जानवर होते हैं उनको घर मिलता है इन जंगलों में, खाना मिलता है, ठीक है। We get wood from the forest which is very useful for us. हम जो हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम वहाँ से क्या लेते हैं, जंगलों से लकड़ियाँ लेते हैं। The forest give us many useful products. बहुत सारी उपजाऊ जो, अ, उपयोगी चीज़ें होती हैं हमें जंगल से मिलती हैं। Forest give us wood for furniture and houses. जंगलों से लकड़ियाँ मिलती हैं जिससे हम अपने फर्नीचर्स बनाते हैं, घर बनाते हैं लकड़ियों के, पेपर एंड क्लोथ बनते हैं, अ, लकड़ियों से। The picture given below shows some useful products obtained from forest. नीचे कुछ चीज़ें हैं जो हमें, अ, पता चलती हैं कि हमें जंगलों की लकड़ियों से क्या-क्या मिलता है। जैसे ये आपका हो गया फर्नीचर, पेपर, हाउस, पेंसिल, ठीक है, रबर, इरेजर, ये सारी चीज़ें हमें जंगलों की लकड़ियों से मिलती हैं। Forest are also useful in many other ways. जंगल इसी प्रकार से अलग तरीके से और भी हमारे लिए उपयोगी हैं। The forest prevent floods. जंगल जो होते हैं वो बाढ़ आने में मदद, बाढ़ को रोकने में मदद करते हैं। प्रिवेंट होता है रोकना, तो बाढ़ को रोकने में जंगल हमारी मदद करते हैं। They do not allow the soil to be washed away. वो मदद करते हैं कि जिससे जैसे बाढ़ आती है तो जो, अ, पेड़ होते हैं उनकी जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को क्या करती हैं, होल्ड करके रखती हैं अपने आप में। तो इससे क्या होता है, एक ज-, जो मिट्टी है वो, अ, वॉश्ड अवे मतलब बह के आगे नहीं बढ़, बढ़ती है। तो इस तरह से जो जंगल होते हैं वहाँ के जंग, जंगलों की लकड़ियाँ बाढ़ को रोकने में मदद करती हैं। They also help in bringing rain. और इसी और इसी प्रकार से जो जंगल होते हैं वो बारिश, अ, बारिश करने में भी क्या होते हैं, सक्षम होते हैं, ठीक है। However there has been destruction of our forest. लेकिन अब क्या है, धीरे धीरे डिस्ट्रक्शन मतलब नष्ट होते जा रहे हैं, अ, खराब होते जा रहे हैं जंगल। The forest prevent floods, they do not allow. However there There has been destruction of our forest. Man needed more and more timber. तो अब क्या है, धीरे धीरे जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे हम इंसान लोगों को क्या चाहिए, लकड़ियों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है। As our population increase, forest were cut down to make more space for buildings. जंगलों को काट के वहाँ पे बिल्डिंग्स बनाई जा रही हैं, फ्लैट्स बनाए जा रहे हैं, घर बनाए जा रहे हैं, इंडस्ट्रीज़ बनाई जा रही हैं। More land was also needed to grow more food. Sometimes fire destroys forest. कुछ कारण है कि क्या हो रहा है, जंगलों को नष्ट करके वहाँ पे खाने के लिए कुछ जो हम उगाते हैं वो करने के लिए भी हमें जंगलों को नष्ट करना पड़ रहा है। कभी-कभी जंगलों को जो नुकसान होता है वो आग से भी होता है। गर्मियों के मौसम में कई बार जंगलों के जंगल क्या हो जाते हैं, आग में नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, ये देखिए आगे चलते हैं। The destruction of forest created lots of problems. जिस तरह से जंगलों का कटान हो रहा है, जंगल नष्ट किए जा रहे हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम हम लोग फेस करते हैं। Our government is now taking steps to protect the forest in our countries. हमारे देश की जो सरकार है वो जंगलों को बचाने के लिए क्या कर रही है, बहुत सारे उपाय कर रहे हैं। The government has launch many programs to save forest. बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम प्रोग्राम उन्होंने लॉन्च किए हैं सरकार ने, जिससे कि जंगलों को बचाया जा सके और नए पौधे रोपे जा सके, लगाए जा सके। You must have heard of a program. आपने एक प्रोग्राम के बारे में सुना होगा, एक कार्यक्रम के बारे में सुना होगा ऑफ ट्री प्लांटेशन, जिसमें कि ट्री प्लांट किए जाते हैं, उगाए जाते हैं, जिसका नाम है वन महोत्सव सप्ताह। उसे कहा जाता है वन महोत्सव सप्ताह और forest week. During this program, people plant trees in large numbers in various parts of our country. और इस प्रोग्राम के अं-, अंतर्गत हमारे देश के अलग-अलग भागों में क्या किया जाता है, प्लांट्स को प्लांटेशन किया जाता है। ठीक है, पौधे रोपण का कार्यक्रम किया जाता है। सभी लोग इस कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं। ठीक है, तो बच्चों आज सिर्फ इतना ही करते हैं इसको। एक बार आप इसे रिवाइज कर लीजिए, रीड करिए और इसको एक एक लाइन पढ़ पढ़िए और उसका मतलब समझने की कोशिश करिए जोड़ जोड़ कर, और उसके बाद इसे आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। ओके, तो आप इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए अच्छे से।